प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर RAMAN SINGH ने आरोप लगाया है कि राज्य सरकार की कमजोर नीति के कारण छत्तीसगढ़ के करीब 14 लाख गरीब नागरिकों को केंद्र की प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत अपने मकानों से वंचित होना पड़ा है। बिलासपुर में पत्रकारों से चर्चा करते हुए डॉक्टर सिंह ने आरोप लगाया है कि प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत केंद्र से गरीबों को मिलने वाली राशि में प्रदेश का अंशदान नहीं हो पाने से हितग्राहियों को इसका लाभ नहीं मिल सका। डॉक्टर RAMAN SINGH ने कहा कि राज्य सरकार के कमजोर प्रबंधन की वजह से प्रदेश के गरीबों का अहित हो रहा है। पूर्व मुख्यमंत्री ने ये भी आरोप लगाया कि राज्य सरकार ने छत्तीसगढ़ की महिलाओं के स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ करते हुए रेडी टू ईट का प्रबंधन हरियाणा के एक कारोबारी को दे दिया है। इस वजह से प्रदेश के 11,000 से अधिक स्व सहायता समूह की महिलाओं का रोजगार भी छिन गया है।
यानी आने वाले समय में प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ छत्तीसगढ़ को नहीं मिलेगा, जो बड़ा लक्ष्य था 2022 तक सबके लिए आवास, तो पूरा हिंदुस्तान में हो रहा है। अकेला उदाहरण छत्तीसगढ़ है जो इतना बड़ा नुकसान कि 11,800 करोड़ रुपया इस मकान के एवज में 60% की राशि ग्यारह हजार छह आठ सौ करोड़ रुपया, यानी इतनी बड़ी राशि जो राज्य सरकार को मिलना था केंद्र सरकार के द्वारा, उस राशि को लेने में असफल हुई है। यानी ग्यारह हजार करोड़ का नुकसान स्टेट के गरीबों का हो गया। जो गरीब सात लाख मकान बनाते, उनके पहला किस्त दिया जा चुका है, दूसरा किस्त दिया जा चुका है, मकान ध्वस्त हो जाएगा। तो और ये, ये तो इस साल का है, अगले साल के बजट में इतने ही मकान मिलते जो सात लाख मकान, वो मकान का भी नुकसान हुआ। इस प्रकार चौदह लाख से ज़्यादा आवास का नुकसान इस छत्तीसगढ़ के अंदर हुआ है।
पूर्व मुख्यमंत्री RAMAN SINGH ने कहा कि केंद्र सरकार की कुछ अन्य लाभकारी योजनाओं को लागू करने में भी राज्य सरकार पिछड़ रही है। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार की कथित नाकामी के कारण छत्तीसगढ़ को प्रधानमंत्री आवास योजना से अलग कर दिया गया है। इस वजह से केंद्र सरकार की तरफ से राज्य सरकार को मिलने वाला करीब बारह हजार करोड़ रुपए भी अब छत्तीसगढ़ को नहीं मिल सकेगा। डॉक्टर RAMAN SINGH ने इस स्थिति के लिए राज्य सरकार को ही जिम्मेदार ठहराया।